Welcome to cooking shooking with Priya. आज मैं आपको मसाला पापड़ बनाना बताऊंगी। बहुत सी जगह खिचिए को पापड़ भी बोलते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बनाना और भी आसान है, बच्चे भी इसको घर पर आसानी से बना सकते हैं। जब भी कोई गेस्ट आए या कुछ अच्छा चटपटा खाने की इच्छा हो तो हम इसे घर पर बना सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। जो भी सब्जियां मैंने यहाँ पर ली है सबको अच्छी तरह से मैंने धो लिया है। तो मैंने वन कप ली है ककड़ी, वन कप लिया है मैंने लाल टमाटर, वन कप लिया है मैंने प्याज। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। आधा कप मैंने यहाँ पर लिया है हरा धनिया, टू टीस्पून हम लेंगे ग्रीन चटनी धनिए की, टू टीस्पून हम लेंगे सॉस, टू टीस्पून हम लेंगे इमली की मीठी चटनी, और ये मैंने लिया है चाट मसाला, टू टीस्पून हम ये ऐड करेंगे। और मैंने यहाँ पर ली है लाल मिर्च, नमक और जीरा, तीनों को मिलाकर एक पाउडर बनाया है। इसमें मैंने हाफ टी स्पून से कम नमक ऐड किया है, हाफ टी स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून सेका हुआ जीरा ऐड करके तीनों को मैंने मिक्स किया है। और मैंने यहाँ पर लिया है खिचिया। आप देख सकते हैं ये मेरे होममेड खिचे हैं, घर के बने हुए। इसका वीडियो जो है मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मसाला पापड़ का भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप वो भी मेरे चैनल पर देख सकते हैं, उसका लिंक भी मैं दे दूंगी। साथ ही साथ मूंग दाल के पापड़, चना दाल के पापड़ कैसे बनाते हैं वो वीडियो भी मेरे चैनल पर आप जरूर देखें। अब मैं आपको खींचा सेक कर बताती हूँ। गैस को मैंने ऑन कर दिया है। अब हम खींचा सेकते हैं। इस तरह हमें चिमटे की मदद से इसको इस तरह सेकना ही आसानी से सिक जाता है, आप देख सकते हैं। इस तरह देखिए फूल कर दुगुना हो जाता है। खींचा हमारा सिक कर तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पर बंद कर देती हूँ। चलिए अब हम मसाला खिच्चा बनाते हैं। इसके लिए मैं हल्का सा इस पे घी ऐड करूंगी और इसको अच्छे तरह से हम इस तरह से ऐड कर देंगे। इससे टेस्ट खूब अच्छा आता है। आप बटर भी लगा सकते हैं। अब इसको हमें हाथ की मदद से प्रेशर देते हुए इसको इस तरह तोड़ना है हमें। इस तरह मैंने इसको तोड़ लिया है। अब इस पे हम ककड़ी टमाटर ऐड करेंगे चारों तरफ से। अब हम ग्रीन चटनी को डालेंगे इस पे।
मीठी इमली की चटनी को भी हमें ऐड करना है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। टोमेटो सॉस हम इसमें ऐड करेंगे। अब इसमें हम चाट मसाला ऐड करते हैं। सिंपल मसाला जो हमने बनाया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें हम बारीक सेव ऐड करेंगे और धनिया पत्ती से हम गार्निश कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है हमारा मसाला पापड़, खाने में बहुत ही टेस्टी है। मेरे तो मुंह में पानी आने लग गया। हमारा मसाला खिचिया पापड़ बनकर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर और अट्रैक्टिव लग रहा है। जब भी कुछ अच्छा या चटपटा खाने की इच्छा हो तो आप घर पर जरूर बनाइए। इसको बनाने में बहुत ही कम समय लगता है। बच्चे भी इसको आसानी से घर पर बना सकते हैं। आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपका मसाला खिचिया पापड़ कैसा बना। Thank you for watching my video.